GLOBAL BHARAT NEWS पर एक बार फिर से लेकर हाजिर हैं प्रतापगढ़ जिले की दिन भर की बड़ी खबरें। खबरों की शुरुआत करें इससे पहले आप सभी से एक निवेदन है कि यदि आपने अभी तक GLOBAL BHARAT NEWS को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही कर लें, जिससे आपको सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहें। चलिए देर न करते हुए रुक करते हैं आज की पहली बड़ी खबर। शुरुआत कुंडा इलाके खबर से करते हैं, जहां एक्सिस बैंक का एटीएम और सर्वर रूम तोड़ने का किया गया प्रयास सीसीटीवी कैमरे में कैद हुई करतूत। दरअसल एक्सिस बैंक के एटीएम बूथ पर कार से पहुंचे चार युवक भीतर घुसे। पहले एटीएम से रुपए निकालने का प्रयास किया। एटीएम खराब होने से रुपया नहीं निकला तो एटीएम और सर्वर रूम का दरवाजा तोड़ने का प्रयास किया। सुबह मामले की जानकारी हुई तो बैंक में हड़कंप मच गया। हालांकि सब कुछ सुरक्षित रहा, लेकिन सुरक्षा को लेकर सवाल खड़े हो गए। बैंक का सीसीटीवी कैमरे में अराजक तत्वों की पूरी हरकत कैद है, जिससे पुलिस आरोपियों की पहचान करने और लोकेशन खंगालने में जुटी हुई है। बता दें, कुंडा में प्रयागराज लखनऊ हाईवे पर कोतवाली से 100 मीटर दूर एक्सिस बैंक है। बैंक के बाहरी हिस्से में एटीएम लगा है, उसी के बगल में सर्वर रूम है। गुरुवार रात करीब दस बजकर बीस मिनट पर कार सवार चार लोग पहुंचे और कार को बैंक के थोड़ा पहले ही खड़ी करने के बाद भीतर घुस गए। पहले एटीएम से रुपए निकालने का प्रयास किया, लेकिन एटीएम खराब होने के कारण रुपए नहीं निकले। गुस्से में वह लोग एटीएम और सर्वर रूम का दरवाजा तोड़ने का प्रयास किया। दरवाजे पर पैर से प्रहार करते हुए एक फोटो साफ दिखाई दे रही है। पैर के प्रहार से दरवाजे का थोड़ा सा हिस्सा टूट गया, लेकिन दरवाजा सही सलामत रहा, जिससे वह लोग अपने मकसद में कामयाब नहीं हुए। शुक्रवार सुबह बैंक खुलने पर अधिकारी पहुंचे तो मामले की जानकारी होते ही हड़कंप मच गया। बैंक के सहायक मैनेजर की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और काफी देर तक पूरे मामले की छानबीन की। पुलिस के आला अफसरों ने बताया कि मामले की जांच कर आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है। खबरों में आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे सदर इलाके खबर की, जहां मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव पहुंचे प्रतापगढ़ के करमाही गांव, किया श्रीमद् भागवत कथा का श्रवण। दरअसल प्रतापगढ़ के करमाही गांव में पूर्व मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह के घर चल रही श्रीमद् भागवत कथा में शामिल होने के लिए मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव शुक्रवार को शाम करीब चार बजे करमाही गांव पहुंचे, जहां उन्होंने श्रीमद् भागवत कथा का श्रवण किया। इसके उपरांत आए हुए लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि जिस तरीके से महाकुंभ का आयोजन किया जा रहा है, उसी तर्ज पर उज्जैन में भी कार्यक्रमों का आयोजन किया जाएगा।
सकता था, मैं ये अपन कल्पना करना मुश्किल है। लेकिन आज तो जिस कारण से हम यहाँ इकट्ठा हुए हैं, मैं उसका आनंद भी, उसका मैं माननीय हमारे महेंद्र सिंह जी को भी धन्यवाद भी दे रहा हूँ। से चलता है, लेकिन सनातन संस्कृति की जड़ें भी गहरी होना चाहिए, उसका आनंद भी आना चाहिए, जिसके कारण से हमें सरकार में सरकार का आनंद आता है। तो मैं आज के इस अवसर पर आपसे विनम्रता से निवेदन करता हूँ और आपको आमंत्रण भी देता हूँ, जैसे मैंने कहा है कि अगर अपने माध्यम से आप भी उज्जैन में अपना एक आश्रम बनाते हैं तो कृपा होगी। मेरी अपनी ओर से पुनः आपके चरणों में वंदन। आप सभी को प्रणाम। जय श्री महाकाल। महाकाल महाराज की।
बहुत बहुत।
खबरों में आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे पट्टी इलाके खबर की, जहां पुलिया चौड़ीकरण की मांग को लेकर किया गया धरना प्रदर्शन। दरअसल यह तस्वीर है आसपुर देवसरा इलाके के धरौली पुल के पास का, जहां नाराज ग्रामीणों द्वारा पुलिया चौड़ीकरण को लेकर धरना प्रदर्शन करते हुए जमकर हंगामा किया गया। ग्रामीणों ने आरोप लगाया कि इस स्थल पर अब तक दर्जन भर से अधिक मौतें हो चुकी हैं, लेकिन प्रशासन ध्यान नहीं दे रहा है। कई बार शिकायती पत्र भी दिया गया और यहां सड़क को चौड़ी करने की मांग की गई, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई, जिससे नाराज ग्रामीण एकत्रित हुए और पुलिया चौड़ीकरण की मांग को लेकर धरना शुरू कर दिया। जानकारी होने के बाद पुलिस के आला अफसर पहुंचे और कड़ी मशक्कत के बाद इन्हें हटाया गया। खबरों में आगे बढ़ते हैं, बात करेंगे सदर इलाके खबर की, जहां चिलबिया स्थित अधीक्षण अभियंता कार्यालय के बाहर पांचवें दिन भी बिजली श्रमिकों का धरना प्रदर्शन जारी। बता दें कि अधीक्षण अभियंता कार्यालय चिलबिया कार्यालय के बाहर गुरुवार को भी पांचवें दिन बिजली श्रमिकों का प्रदर्शन किया गया। समायोजन में धांधली, अनियमितता, छंटनी के विरुद्ध पांचवें दिन भी कर्मचारियों ने हल्ला बोला और धरना प्रदर्शन करते हुए प्रतापगढ़ के जिलाधिकारी से मामले में हस्तक्षेप की मांग की। आंदोलनकारी श्रमिकों और उत्तर प्रदेश बिजली कर्मचारी संघ की ओर से जारी विज्ञप्ति में कहा गया कि जब तक अधीक्षण अभियंता को नहीं हटाया जाता तब तक उनका धरना प्रदर्शन अनवरत जारी रहेगा। आरोप है कि अधीक्षण अभियंता कंपनी के साथ मिलकर लगातार धांधली कर रहे हैं।